नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का saudaghar के आज के इस नए वीडियो में। साथियों, चल रहे हैं हम लोग अब एक नई सीरीज की शुरुआत करने जिसका नाम है case study. और इस सीरीज के माध्यम से कोशिश यह रहेगी कि आप तक हर एक बिल्डर का case study हम लोग ले आएं कि कितने प्रोजेक्ट उनके मार्केट में चल रहे हैं, किस तरह के बायर्स को वो बेच रहे हैं, एवरेज एज क्या है, क्या एवरेज प्राइसिंग है, कितना बिका हुआ है, और इससे यह जानने की कोशिश भी करेंगे आखिर वहां percentage of end user, percentage of investor ये क्या है, कैसे है। इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से और आने वाले तमाम वीडियो से मिलता रहेगा। इस वीडियो के माध्यम से जो भी डेटा हम लोग दिखाने जा रहे हैं, इससे किसी बिल्डर को फायदा पहुंचे या नुकसान पहुंचे ऐसी हमारी मंशा नहीं है। हम वो फैक्चुअल डेटा आप लोगों के सामने रखना चाहते हैं जो हर एक बायर जानना चाहता है। लेकिन रियल, real estate इंडस्ट्री में अगर आप देखें तो ऐसे डेटा मिल पाना मुश्किल है। यदि आप पब्लिकली अवेलेबल जो डेटा है या फिर गवर्नमेंट की वेबसाइट्स पे जो डेटा है अगर उसे आप निकाल के देखें भी तो उसको पूरा समराइज करने में इतना समय जाता है कि एक इंडिविजुअल बायर उसे नहीं कर सकता। तो जिम्मेदारी अब saudaghar ने उठाई है और इसमें हमारी मदद कर रहे हैं Area Foresight. तो इन हमारी और Area Foresight की मदद से ये सारे डेटा हम लोग आपके सामने रखने वाले हैं, जिसमें मुख्य रूप से हमने महारेरा की वेबसाइट, आईजीआर की वेबसाइट से डेटा निकाले हुए हैं और आपके सामने तमाम पहलुओं पे इसकी स्टडी रखने वाले हैं। आप लोगों को ये पूरा प्रयास कैसा लग रहा है, कैसा लगेगा वीडियो के बाद, वो कमेंट में बताइए। और आज जो हम लोग बिल्डर चूज कर रहे हैं इसमें ये shapoorji pallonji का पूरा कितने प्रोजेक्ट उनके लॉन्च हैं और किस किस तरीके से उनका डेटा रहेगा वो आपके सामने रखेंगे। यदि आपको किसी और बिल्डर के बारे में समझना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। जिस भी प्रोजेक्ट, जिस भी बिल्डर का सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट आएगा, हमारी कोशिश रहेगी कि आने वाले case study के वीडियो में उस वीडियो को सबसे पहले हम लोग कवर करें। चलिए शुरुआत कर लेते हैं। तो shapoorji pallonji अगर आप समझें तो 1865 में जो है इसकी स्थापना हुई। और अगर हम Pune में बात करें, सीधे पॉइंट पे आते हैं, shapoorji pallonji की आज की डेट में 4 प्रोजेक्ट जो है पूरे Pune में चल रहे हैं, जिसमें लगभग 4000 यूनिट्स हैं टोटल और लगभग 3000 यूनिट जो है बुक हो चुके हैं। यानी कि अगर आप देखें तो 75% यूनिट इन्होंने बेच दिया है। अगर आप बात करें लोकेशन की तो एक तो आपने देखा ही होगा हिंजवड़ी मानगांव में इनका जो है प्रोजेक्ट है जॉयविल, और उसके साथ साथ है sensorium जो बाद में लॉन्च हुआ। वहीं Joyville, Joyville का दूसरा प्रोजेक्ट है आपका हड़पसर एनेक्स, जिसे शेवालेवाड़ी भी कह सकते हैं आप।
चौथा जो प्रोजेक्ट आपका है वो है Vanaha, जो कि लवले में है, बावधान एनेक्स के रूप में भी लोग इसे जान रहे हैं। तो चलिए एक एक करके इसके पूरे डेटा को समझने की कोशिश करते हैं। और जैसा हमने आपको बताया, यह वीडियो बनाने का माध्यम या यह वीडियो बनाने का मकसद ये नहीं है कि किसी भी बिल्डर को इससे फायदा पहुंचाया जाए या नुकसान पहुंचाया जाए। तो अभी जो सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप इसके डेटा की बात करें तो जो सबसे लेट पोजीशन डेट है वो हमने यहाँ पे मेंशन किया है और एवरेज चीजों को दिखाने की कोशिश की है। अगर हम यहाँ पे इंटरनल एरिया की बात करेंगे, यानी कि जो आपका रेरा कारपेट है प्लस बैल्कनी टेरेस एरिया है उसे इंक्लूड करके हमने इंटरनल एरिया का नाम दिया है। और जो एग्रीमेंट कॉस्ट है, सेम साइज के फ्लैट को एक साथ हमने प्लस करके एरिया से डिवाइड करके एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट जो है निकाला है। तो ये चीजें हम आगे कई बार डिस्कस करेंगे, तो वहां पे आप average agreement cost, average age और इंटरनल एरिया यानी कि जो आपका रेरा कारपेट है प्लस बैल्कनी और टेरेसेस रहेंगे, वो आप लोग ध्यान जरूर रखें। तो अभी देखें, जैसे Joyville अगर Hinjewadi की बात करें तो इसका जो पोजीशन है वो मार्च 2023 में है। जो आखिरी टावर का पोजीशन डेट है उसी को हमने पकड़ा है, तो मार्च 2023 में है। और नंबर ऑफ यूनिट्स अगर आप देखेंगे तो 1030 यूनिट यहां पे लॉन्च हुए हैं और जो आपका महारेरा से निकल के आ रहा है नौ सौ अट्ठानवे यूनिट, यानी कि लगभग 1000 यूनिट यहां पे बुक हो चुके हैं, जिसमें से कि जून 2021, ये जो पूरा डेटा हम लोग आपके सामने प्रोड्यूस कर रहे हैं ये जून 2021 तक का है। तो हर 6 महीने पे इसका कंपैरिजन भी आएगा, लेकिन अभी जो आप देख पाएंगे 2020 और 2021 के 6 महीने यानी कि फर्स्ट हाफ, तो ये टोटल 1.5 साल का डेटा आपके सामने हम लोग रख रहे हैं। तो जो टोटल इन्वेंट्री हमने आपको बताया ये है आपका 1030 Joyville Hinjewadi में, और इसमें नौ सौ अट्ठानवे लगभग हजार डेटा, हजार फ्लैट जो है वो बुक हो चुके हैं, जिसमें से आईजीआर की वेबसाइट से निकल के आ रहा है एक सौ तैंतालीस, one hundred forty three unit का जो है एग्रीमेंट हो चुका है। यहां पे देखें, एक चीज समझने की कोशिश करिए, बुकिंग से एग्रीमेंट के बीच में थोड़ा सा टाइम जाता है, क्योंकि जब कोई भी बुक करता है यूनिट तो अगर उसे लोन लेना है तो लोन सैंक्शन लेटर आने में प्लस तमाम चीजें रहती है, वो भी ये देखते हैं कि उनका ओन कंट्रीब्यूशन कितने समय में जो है बिल्डर तक पहुंचने वाला है, किस किस माध्यम से आ रहा है। इस वजह से 1 से 1.5 महीने का गैप होता है बुकिंग टू एग्रीमेंट के बीच में। एवरेजली आप मान के चलिए किसी किसी केस में 3 महीने हो सकता है, किसी में 1.5 महीने। तो हमने जो एज ऑफ नाउ दिखा है जून, जून के लास्ट तक जो दिखा वो डेटा हम आपके सामने रख रहे हैं। ऑब्वियस इसे हमने जुलाई अगस्त में ही पूरा इन डेटा को निकाला है, पर हमने जून तक के पूरे डेटा को पकड़ा हुआ है। अब वहीं अगर आप sensorium में देखें तो इसका जो पोजीशन डेट है अभी तक जो लॉन्चेज है उसके हिसाब से दिसंबर 2024 जो है इसका पोजीशन डेट रहेगा, जिसमें 774 यूनिट्स हैं अभी मौजूदा स्थिति में। आने वाले समय में और भी टावर लॉन्च होंगे, पोजीशन डेट और आगे भी जा सकता है, यानी कि जो नए टावर आएंगे और नंबर ऑफ यूनिट्स भी बढ़ेंगे। तो जैसा हमने आपको बताया कि ये जून तक का डेटा है, तो 1.5 साल में अगर आप देखें तो जो ये लॉन्च हुआ इसमें 774 यूनिट लॉन्च हुए हैं, जिसमें दो सौ बावन यूनिट, 252 यूनिट्स जो है वो बुक हो चुके हैं, महारेरा में दिख रहा है। 240 यूनिट जो है आपका वो रजिस्टर्ड हो चुका है, जो कि आईजीआर के थ्रू आ रहा है। यानी कि अगर आप टोटल समझें जॉयविल, क्योंकि दोनों सेम लोकेशन पे हैं, तो हम अगर जॉयविल और sensorium को ऐड कर दें हिंजौड़ी मानगांव के Project को, तो ये इसमें 1804 जो है Project हैं जो आप देख सकते हैं, जिसमें से 1250 जो है Project बुक हो चुके हैं और 383 यूनिट का रजिस्ट्रेशन इस पीरियड में हुआ है पूरे 2020 और जून 2021 तक। अब देखें इसके आगे चलते हैं, थोड़ा सा आपको ग्राफ के माध्यम से समझाने की कोशिश करते हैं कि कि, कितना इसका जो है एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है, पर स्क्वायर फीट रेट क्या है। हाँ, पर स्क्वायर फीट रेट को भी अगर आप देखें तो ये हमने टोटल जो आपका एग्रीमेंट कॉस्ट है, एवरेज जो आया है, उसको हमने एरिया से डिवाइड कर दिया है। तो ये सुपर बिल्टअप का जो है प्राइसिंग नहीं है, ना ही रेरा कारपेट का प्राइसिंग है। ये RERA carpet plus balcony plus जो है आपका टेरेसेस वगैरह, यानी कि जब आप किसी भी Project पे विजिट करते हैं तो आपको एक टोटल एरिया बताया जाता है, टोटल कारपेट के नाम से लोग कहते हैं। तो ये टोटल कारपेट ही है जिसे हम लोग इंटरनल एरिया कह रहे हैं। तो अगर आप इसमें देखें तो 500 से 600 स्क्वायर फीट के जो भी यूनिट्स हैं उनका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है 39 लाख, और इसके रेट की बात करिए, पर स्क्वायर फीट रेट की बात करिए तो 7450 जा रहा है। वहीं अगर आप 600 से 700 स्क्वायर फीट के बीच के फ्लैट को देखेंगे तो उनका एग्रीमेंट कॉस्ट 53 लाख है। ऑब्वियस है इसके ऊपर जो है टैक्सेस भी लगेंगे तब जाके आपका ग्रैंड टोटल बनता है। ये हमने यहाँ पे एग्रीमेंट, एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट आपको यहाँ पे शो कर रहे हैं, जिसमें अगर आप एवरेज इसके प्राइस की बात करिए तो 7910 रुपीज जाता है। वहीं अगर आप 700 से 800 स्क्वायर फीट के फ्लैट्स को देखेंगे तो इनका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट जो 60 लाख जा रहा है और इसका जो पर स्क्वायर फीट रेट है वो 7,880 रुपए जा रहा है। वहीं अगर आप 800 से 900 स्क्वायर फीट के बीच के फ्लैट को देखेंगे तो इनका जो एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 61 लाख तक जा रहा है और प्राइसिंग 7480 दिख रहा है। यानी यहां देखें तो थोड़ा प्राइस डिप आपको दिखेगा। इसका मेन कारण क्या है प्राइस डिप का, क्योंकि इसमें कुछ बड़े साइज के फ्लैट हैं जिसमें टेरेसेस, मुख्य रूप से टेरेसेस थोड़े बड़े दिए जा रहे हैं, इसी वजह से इसके प्राइसेस थोड़े कम हैं। शायद उस टेरेसेस के कम पैसे 1/3 या फिर, अ, हाफ जो है चार्जेस लगाए लगाए गए होंगे, इस कारण से भी यहाँ पे डिप आपको जहां पे बड़े टेरेस दिख रहे हैं वहां पे दिखेंगे। वहीं 900 से 1000 स्क्वायर फीट के जो फ्लैट हैं उसमें जो है आपका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट 61 लाख, अ, 60 लाख जा रहा है और प्राइस 6410। जैसा हमने आपको बताया कि इसमें काफी शार्प जो है ड्रॉप दिख रहा है, यानी कि आप कह सकते हैं कि इसमें भी जो टेरेस की साइज है वो थोड़ी बड़ी दी गई है और उसका चार्ज जो है कम लिया गया है, इस वजह से यहां पे ड्रॉप आपको दिख रहा है।
तो आप यहां पे देख सकते हैं कि ये डेटा से जो निकल के आ रहा है इसमें टू बी एच के के जो प्राइसेस हैं वो बाकी वेरिएंट से कहीं ज्यादा हैं। यदि आप देखें 75% जो सेल हुआ है वो 60 लाख से नीचे का, अ, सेल वैल्यू है। एग्रीमेंट जो कॉस्ट है एवरेज वो 60 लाख के नीचे जो फ्लैट्स हैं उनका सेल 75% हुआ है। ये समझने वाली बात है क्योंकि आने वाला जो डेटा है, जो आगे हम sensorium की बात करेंगे, वहां पे ये चीज जो है ज्यादा ध्यान देने वाली रहेगी। वहीं आप आगे देखें तो इसमें जब ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था 2018 में, तब से अब तक यानी कि फर्स्ट हाफ ऑफ 21, यहां देखें तो 15% का एप्रिसिएशन हमें Joyville Hinjewadi में दिख रहा है इसके सेल प्राइस में। तो यहां पे समझने वाली बात है कि कहीं ना कहीं इस प्रोजेक्ट ने एप्रिसिएशन दिखाया है इस मिड सेगमेंट में, जहां पे कि साइजेस जो हैं वो थोड़े कम हैं। आगे चलते हैं। अब अगर हम sensorium की बात करें दोस्तों, तो यहां पे भी पहले एक बार आप लोग ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखिए, जो जो एक एक डेटा हम लोग आपके सामने रख रहे हैं। इसमें अगर आप देखें 600 से 700 स्क्वायर फीट के अगर आप फ्लैट देखें तो इनका जो एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 58 लाख है। यहां एक चीज और समझने वाली बात है कि इसमें इन्होंने 2 एंड 3 बी एच के ही दिया हुआ है, खासकर sensorium में, और साइजेस जो हैं Joyville से बड़े हैं sensorium के। तो अब यहां पे देखिए तो 600 से 700 जैसे मैंने आपको बताया 58 लाख एग्रीमेंट कॉस्ट जा रहा है एवरेज, और इसका जो सेल प्राइस है पर स्क्वायर फीट वो 8330 रुपीज है। वहीं 700 से 750 स्क्वायर फीट के जो फ्लैट है उनका एग्रीमेंट कॉस्ट जा रहा है 57 लाख और ये जो आपका प्राइस है 7970 रुपीज जा रहा है। वहीं 750 से 800 स्क्वायर फीट के जो फ्लैट हैं उनका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट 65 लाख जा रहा है और 800 से 950 स्क्वायर फीट के जो फ्लैट हैं उनका जो एग्रीमेंट कॉस्ट अगर आप देखेंगे तो 63 लाख है और प्राइस जो जा रहा है 6930 रुपीज जा रहा है। और वहीं देखिए आप जो 950 से 1000 स्क्वायर फीट के फ्लैट यानी कि थ्री बी एच के जो है उसका जो एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 81 लाख है और इसका रेट अगर आप देखेंगे तो 8350 रुपए जा रहा है। ये जो प्राइसेस हैं एग्रीमेंट के अलावा प्लस टैक्सेस होके टोटल कॉस्ट बन रहा है। अब यहां एक चीज अगेन निकल के आ रही है, जैसा हमने आपको बताया कि जो 800 से 950 वाला आप सेगमेंट देखें तो यहां पे काफी तेजी से जो है ग्राफ नीचे गिरता हुआ दिख रहा है, यानी कि यहां पे टेरेसेस का साइज बड़ा हुआ, बड़ा, बढ़ा हुआ है और उसको कम रेट में दिया गया है। बाकी अगर आप देखेंगे तो मोर एंड लेस जो है आपके प्राइसेस पर स्क्वायर फीट जो है वो आपके एक, एक, एक ही रेंज में दिख रहे हैं। यहां से कुछ चीजें अगर आप देखें, जो स्मॉलेस्ट टू बी एच के है 711 स्क्वायर फीट का, उसका जो एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 57 लाख प्लस टैक्सेस है। वहीं अगर आप two B H K maximum size large size का देखेंगे 783 स्क्वायर फीट का है, जिसका प्राइस, एवरेज प्राइस जो जा रहा है, एग्रीमेंट प्राइस, वो 65 लाख प्लस टैक्सेस जा रहा है। इससे आप समझ पाएंगे कि किस प्राइस में यहां पे फ्लैट बेचे गए हैं, उनका किस प्राइस में रजिस्ट्रेशन हुआ है। ये आईजीआर की वेबसाइट से हमने डेटा निकाल के आप लोगों के सामने रख रहे हैं। वहीं अगर आप थ्री बी एच के को देखें, थ्री बी एच के का जो साइज है 973 स्क्वायर फीट है, जिसका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट 81 लाख है। अगर आप कंपेयर करें जॉयविल और sensorium को कंपेयर करेंगे तो आपको जॉयविल में सेल थोड़ा ज्यादा दिख रहा है कंपेयर टू sensorium. रीजन क्या है आगे समझेंगे। अब एक बार इन दोनों प्रोजेक्ट की जो हमने बात की, जो कि हिंजौड़ी मान गांव में है, इनकी समरी की बात करते हैं। समरी में आप लोग देखिए तो Joyville Hinjewadi में इन डेढ़ सालों में, यानी कि 2000 पूरे 20 में, calendar year 2020 and first half of 2021, इसमें देखें तो इन्होंने एक लाख दो हजार स्क्वायर फीट एरिया बेचा हुआ है। टोटल अगर इसके आप प्राइस की बात करिए तो 79 करोड़ का जो है यूनिट इन्होंने ये एरिया पूरा बेचा हुआ है, जिसमें जो आपके बायर्स हैं आउट ऑफ Pune वो 72% हैं। ये है Joyville Hinjewadi की बात, जिसमें अगर हम एवरेज एज देखें बायर्स का तो वो है 38 इयर्स। Sensorium का देख लेते हैं। Sensorium में इन्होंने इन्हीं डेढ़ सालों के अंदर दो लाख बारह हजार स्क्वायर फीट बेचा हुआ है और इसका जो टोटल वैल्यू इन्होंने बेचा है वो 174 करोड़ में बेचा है। 46% जो बायर हैं वो आउट ऑफ Pune के हैं और 39 जो है ये एवरेज एज है बायर्स की। यहां एक चीज आपको समझना चाहिए, आपको हमने पहले कहा कि Sensorium का sale compare to Joyville Hinjewadi के कम है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें आपको डेटा में दिख रहा है कि एरिया ज्यादा सेल हुआ है। अगर आप बात करेंगे Sensorium की, डेटा में दिख रहा है, पर यहां पे ये देखिए, ये जो Sensorium का सेगमेंट है ये लॉन्च ही हुआ है 2020 में, और जो Joyville का सेगमेंट है वो पूरी तरीके से एक, अब जो है देखेंगे तो सोल्ड आउट हो चुका है। तो इन डेढ़ सालों में उसका सेल बनस्पत Sensorium जो है कम दिख रहा है, लेकिन टोटल सेल वैल्यू की बात करेंगे तो Joyville का सेल पूरा हो चुका है, सारे यूनिट बिक चुके हैं। Sensorium के अगर आप लॉन्च पीरियड की बात करेंगे, जिसमें कि आपका एक बेनिफिट और था जहां स्टैम्प ड्यूटी रिड्यूस हुआ था, उसके बावजूद यहां पे सेल्स का वो जो है चीजें नहीं दिख रही, उस तरीके का नहीं दिख रहा है जितना कि Joyville के लॉन्च पे दिख रहा है। और इसका मेन कारण क्या है? मेन कारण है साइज ऑफ द फ्लैट और प्राइस ऑफ द फ्लैट। क्योंकि जब Joyville Hinjewadi लॉन्च हुआ था तो उसमें छोटे फ्लैट थे अपेक्षाकृत Sensorium के, और उसके प्राइसेस भी इससे कम थे। और यही कारण है कि Sensorium में कहीं ना कहीं जो सेल है वो थोड़ा ठंडा है Joyville के कंपेयर में। वहीं अगर आप एज देखें, एवरेज एज देखें, तो Joyville Hinjewadi में 38 है, वहीं Sensorium में 39 ईयर का दिख रहा है। नॉर्मली आप देखिए जो एंड यूजर हैं, पकड़ के चलें तो 30 से 35 के बीच में अगर एवरेज एज आ रहा है तो वो एंड यूजर होते हैं। अगर इसके ऊपर जा रहा है 35 से 40 के बीच में जा रहा है या उसके ऊपर जा रहा है, तो या तो वो इन्वेस्टमेंट के लिए ले रहे हैं या फिर वो सेकेंड होम के लिए। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं डेटा ये दर्शा रहा है, कंक्लूजन ये निकल के आ रहा है कि यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ इन्वेस्टर जो है वो जंप हुए हैं और यही कारण है कि जॉयविल का सेल काफ़ी तेज हुआ, क्योंकि वहाँ पे साइजेज भी कम थे और आपका प्राइसेस भी उसके अगेंस्ट कम थे। और sensorium का जो एक तरीके से सेल है वो ठंडा है, कारण यहाँ पे एरिया बड़े हैं और उसके प्राइसेस भी ज़्यादा हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हड़पसर एनेक्स शेवालेवाड़ी का जो है एक बार पूरा डेटा समझ लेते हैं इसी तरीके से, इसी तर्ज पे। अगर आप देखें तो इनका जो पोजीशन डेट है जुलाई 2025, जैसा हमने आपको बताया, जो सबसे बाद में डिलीवर होगा, अभी तक जो लॉन्च हुआ उसमें सबसे लेट क्या डिलीवर होगा उसका हमने महारेरा पोजीशन डेट पकड़ा हुआ है। तो जुलाई 2025 में ये डिलीवर होगा। टोटल नंबर ऑफ यूनिट जो लॉन्च हुए हैं वो 1584 हैं, जिसमें से कि 1117 यूनिट बुक हो चुके हैं, जो कि महारेरा की साइट पे बताया जा रहा है, और जिसमें से 1061 फ्लैट का रजिस्ट्रेशन भी हो चुका है, यानी कि 70% यूनिट बुक दिखा रहे हैं जून 2021 तक के डेटा में। अब आगे चलते हैं, एक बार ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का समझ लेते हैं। जो भी फ्लैट 400 टू 500 इंटरनल एरिया में हैं, कारपेट टोटल कारपेट एरिया के हैं, उनका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट 34 लाख जा रहा है, जिनका average per square feet rate जो है वो 7950 रुपीस दिख रहा है। वहीं 600 से 700 स्क्वायर फीट के जो फ्लैट हैं उनका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट 44 लाख है, 7110 इनका पर स्क्वायर फीट रेट जा रहा है। वहीं 700 से 800 स्क्वायर फीट यानी कि जो बड़े साइज के टू बी एच के हैं उनका जो एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 54 लाख है और जो आपका पर स्क्वायर फीट रेट की बात करिए तो 7380 रुपए है। वहीं 800 से 900 स्क्वायर फीट के जो फ्लैट है यानी कि थ्री बी एच के, उनका जो एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 67 लाख है और रेट जो आपका पर स्क्वायर फीट है वो 7510 रुपीज है। यानी कि अगर आप देखें जो वन बी एच के इनके यहाँ 430 स्क्वायर फीट का था, उसका जो आपका एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 34 लाख प्लस टैक्सेस का है। और वहीं आप जो है स्मॉल साइज के टू बी एच के देखें जो कि 619 स्क्वायर फीट का है, उसका जो एग्रीमेंट कॉस्ट है वो एवरेज 44 लाख प्लस टैक्सेस में बेचा गया है। लार्ज साइज के यानी बड़े टू बी एच के जो आपके हैं 726 स्क्वायर फीट के, उसे चौवन लाख के एवरेज कॉस्ट पे, एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट पे बेचा गया है, प्लस टैक्सेस में टोटल वैल्यू आ रही है। और जो थ्री बी एच के है 894 स्क्वायर फीट का, वो 67 लाख में बेचा गया है। आगे चलते हैं, इसमें क्या है समरी, क्या है कंक्लूजन इससे निकल रहा है वो समझने की कोशिश करिए। Joyville Hadapsar एनेक्स में सात लाख चार हजार स्क्वायर फीट एरिया बेचा गया है, जो अपने आप में काफी बड़ा नंबर है, काफी ज्यादा सेल हुआ ऐसा दिख रहा है डेटा से भी। और टोटल सेल जो हुआ है वो 520 करोड़ का हुआ है।
और अगर आप परसेंटेज ऑफ बायर की बात करिए जो कि पुणे से ही है, वो 89% है, यानी कि 90% पुणे के ही बायर्स ने यहां पे परचेज किया है। और जो बायर्स का एवरेज एज है वो 39 इयर्स का है। यहां पे एक चीज और समझने वाली बात है, जो अगर हम मेन माइक्रो लोकेशंस की बात करें तो यहां पे मैक्सिमम बायर 40% जो बायर हैं वो हड़पसर, हांडेवाड़ी, मांजरी और फुरसुंगी एरिया से ही मौजूद हैं। और बचे हुए जो 40 से 50% हैं वो रेस्ट ऑफ पुणे से यहां पे लोगों ने परचेज किया हुआ है। तो ये चीज तो ये दिखा रही है कि जो पुणे के बायर हैं उन्होंने यहां पे ज्यादा इंटरेस्ट दिखाया है, जिनका करंट एड्रेस पुणे का है। पर जो आपका एवरेज एज है 39, वो कहीं ना कहीं ये दर्शा रहा है कि यहां नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स ज्यादा हैं। ये हमने एवरेज एज आप लोगों के सामने रखा हुआ है। इसमें ऐसा भी हो सकता है कि काफी लोग जो जिनका एज ग्रुप 28 है, 30 है, जो एंड यूजर होंगे 32 तक होंगे वो भी हैं। पर जो एज है मैक्सिमम आप देखेंगे तो 45 तक भी है, 48 का भी है, पर जो एवरेज आप निकालेंगे वो 39 ईयर आ रहा है, यानी कि जो परसेंटेज ऑफ इन्वेस्टर्स हैं वो ज्यादा हैं इस वाले प्रोजेक्ट में। आगे बढ़ते हैं, जो इनका चौथा बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि बावधान एनेक्स में कहा जाता है, लवले में मौजूद है, उसके एनालिसिस को एक बार समझ लेते हैं। Vanaha जिसका नाम दिया गया है और इसके ऊपर हमने पूरा डिटेल वीडियो भी बनाया है, इन जितने भी सेगमेंट की हमने बात की सब पे बनाया हुआ है, उसका प्लेलिस्ट हम आई बटन पे लगा देते हैं, उसे भी आप लोग देख सकते हैं। बात करें पोजीशन डेट की तो सितंबर 2025 में जो यहावी सेगमेंट इनका लॉन्च किया गया था, मेनली जो है उसका डेटा यहाँ पे है, तो उसका पोजीशन डेट सितंबर 2025 है, 2025। वहीं अगर आप देखें कितने यूनिट इनके लॉन्च हुए इस पीरियड में, तो 874 यूनिट इन्होंने लॉन्च किया है, जिसमें पांच सौ सत्तासी यूनिट बुक हो चुके हैं और चार सौ चौहत्तर, फोर हंड्रेड सेवेंटी फोर यूनिट का एग्रीमेंट भी हो चुका है, यानी कि 67% यूनिट जो है वो जून 2021 तक बिक चुके हैं और लगभग उतने ही यूनिट, लगभग पौने पांच सौ यूनिट का जो है एग्रीमेंट भी एग्जीक्यूट हो चुका है। आगे देखते हैं, इसके एक बार ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को भी समझ लेते हैं। जो 400 से 500 स्क्वायर फीट के फ्लैट हैं उनका जो एवरेज एग्रीमेंट कॉस्ट है वो 36 लाख है, जिसका अगर आप पर स्क्वायर फीट रेट समझिए तो 7240 रुपीज है। वहीं अगर आप 700 से 800 स्क्वायर फीट के फ्लैट देखेंगे तो 56 लाख रुपीज उनका एग्रीमेंट कॉस्ट जा रहा है और रेट आपका 7250 रुपए जा रहा है। वहीं 800 से 900 स्क्वायर फीट के जो फ्लैट हैं उनका average agreement cost 65 lakh rupees जा रहा है और पर स्क्वायर फीट रेट की बात करेंगे तो इसका भी 7250 रुपए पर स्क्वायर फीट जा रहा है। और जो एवरेज ये पर स्क्वायर फीट रेट की हम लोग बात कर रहे हैं, ये agreement cost divided by the internal area, internal area यानी कि जो आपका रेरा कारपेट है प्लस बैल्कनी प्लस टेरेसेस मिला के, यानी कि जो आप एरिया के तरीके से यूज कर पाएंगे। जाहिर सी बात है इसमें इंटरनल वॉल का एरिया भी जुड़ा हुआ है। अब अगर आप 1000 से 1100 स्क्वायर फीट के फ्लैट्स की बात करेंगे, जिनका average agreement cost 72 lakh rupees है, और इसके अगर आप पर स्क्वायर फीट रेट की बात करेंगे तो 7200 रुपीज पर स्क्वायर फीट है। यानी कि यहां पे जितने भी यूनिट बेचे गए हैं उनका पर स्क्वायर फीट रेट आइडेंटिकल है, बराबर दिख रहा है, यूनिफॉर्म दिख रहा है। केवल जितना कारपेट आप ज्यादा ले रहे हैं, ज्यादा पैसे दे रहे हैं, कम कारपेट ले रहे हैं तो कम, यानी कि सब पे जो है सेल बराबर हुआ है, बराबर मात्रा में one B H K, two B H K और थ्री बी एच के बेचे गए हैं और उतने की ही डिमांड वहां पे लोगों ने दिखाई भी है। आगे चलते हैं, एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि इसका कंक्लूजन क्या निकल रहा है। देखिए, Vanaha में 4,22,000 स्क्वायर फीट बेचा गया है, जिसका टोटल प्राइस 305 करोड़ का है। यानी कि यहां पे जो प्राइस है अपेक्षाकृत जो बाकी हमने सेगमेंट बात किया वहां से थोड़े कम हैं, साइजेस भी कम साइज के यहां पे ज्यादा हैं। और जो 76% यहां के बायर हैं वो Pune से ही हैं। तो आप ये मान के चलिए कि 76% लोगों ने Pune में ही मौजूद है, जो अलग-अलग हिस्सों में उन्होंने परचेज किया है। और यहां पे एक बड़ी चीज निकल के आ रही है, जब हम यहां पे एवरेज एज निकाल रहे हैं बायर्स का तो वो 43 ईयर जा रहा है। अब आप समझिए 43 ईयर अगर जा रहा है, यानी कि यहां पे इन्वेस्टर्स ज्यादा है और वो क्लियर दिख रहा है, क्योंकि अभी तक जो हमने एवरेज देखा वो 39 38 तक का था एज, और इसमें सीधा 40 को क्रॉस करके 4 साल ऊपर जा रहा है, 39 से 43 में जा रहा है। तो ये साफ दर्शा रहा है Pune में ही रहने वाले लोग जो कि अपनी किसी सेकेंड प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते थे, या फिर उसको सेकेंड होम कह लीजिए, या फिर फ्यूचर प्लानिंग के हिसाब से उन्होंने खरीदना चाहा है, उन्होंने ज़्यादा रुख इस Project में दिखाया है। बड़ा ब्रांड होने के नाते लोगों ने इस पे भरोसा जताया है और वो साफ चीज़ जो है Data भी दिखा रहा है। अब आप समझिए कि 25% जो यहाँ पे बायर हैं वो बावधान और कोथरूड एरिया से ही यहाँ पे लोगों ने खरीदा हुआ है। साथियों, इस Data से निकल के क्या आ रहा है, यहाँ पे साफ ये दिख रहा है कि जब ये Project लॉन्च हो रहे हैं तो सेल्स वेलोसिटी काफी ज्यादा है और इन्वेस्टर जितने भी मार्केट में हैं वो बड़े नाम पे ज्यादा भरोसा दिखा रहे हैं। कहीं ना कहीं इन सारे सेगमेंट में एक बात निकल के आ रही है कि नंबर ऑफ एंड यूजर जो है वो कम रहेंगे अभी के हिसाब से। और जो इनका एक सेगमेंट दिख रहा है sensorium, जहां पे साइजेस बड़े हैं, प्राइसेस ज्यादा हैं, जो कि एंड यूजर को अपनी तरफ आकर्षित करता है, और वहां पे सेल्स वेलोसिटी अपेक्षाकृत बाकी जगहों से काफी कम है, ठंडा रिस्पॉन्स मिला कह सकते हैं। इससे साफ है कि मार्केट में इन्वेस्टर्स अभी भी बने हुए हैं और एंड यूजर जो हैं उनको बड़े साइज का ही फ्लैट चाहिए और वो बड़े साइज का फ्लैट खरीद रहे हैं। साथियों, आप बताइए अगला किस बिल्डर का जो है इस तरीके से case study आप लोगों के सामने लाएं। आपको ये case study कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं।
और यदि आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर करने के साथ साथ अपने चैनल saudaghar को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि तमाम जानकारियां RealEstate से जुड़ी आप तक लगातार पहुंचती रहें। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।